Hey viewers hope you all good आज हम बात करेंगे एक रुपए के सिक्के की, जो कि 1975 से 1982 के बीच इशू हुए हैं। इससे पहले जो वन rupee coins इशू हुए, वो प्योर निकल से बने थे। लेकिन 1975 से जो coin इशू हुए, वो copper nickel अलॉय से बने थे। आइए इसके फीचर्स को देखते हैं। ये एक स्टैंडर्ड circulating coin है। ईयर ऑफ़ इशू 1975 से 82 मेटल कॉम्पोजिशन की बात करें तो copper nickel अलॉय से बने हैं। 75 परसेंट कॉपर है 25 परसेंट निकल है। वेट इसका 8 ग्राम्स है। मिंट की बात करें तो कोलकाता मिंट और मुंबई मिंट में इसकी मिंटिंग हुई है। कोलकाता मिंट में हुई 1975 से 76, 78 और से 81 तक और मुंबई में 1975 से 82 तक। शेप इसका सर्कुलर है। एज इसकी सिक्योरिटी एज है। मैं दिखाती हूँ आपको, कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। डायमीटर 28 mm है, थिकनेस इसकी 2 mm है। coin का रिवर्स साइड आप देख रहे हैं, हिंदी में लिखा है रुपया, डिनोमिनेशन है वन, दोनों तरफ़ इसके कॉर्न बना हुआ है, हिंदी में इसको मक्का कहते हैं। फिर इंग्लिश में रुपी, ईयर मेंशन है 1979, कोई मिंट मार्क नहीं है तो कोलकाता मिंट में बना है। यहाँ पे आपको छोटा सा डॉट दिखाई दे रहा होगा, लेकिन ये मिंट मार्क नहीं है, ये थोड़ा सा डैमेज है यहाँ से। इसकी जो रिम है ये ठीक है, और इस ईयर में जो coin इशू है उसमें कुछ कुछ जो coin ऐसे हैं उनकी थिन रिम है, लेकिन इसकी थिक है। आइए इस coin पे चलते हैं। 1981 में बना है। चीजें इसमें जो है सेम है, और थोड़ा सा ये देखिए इसकी थोड़ी थिन रिम लग रही है, इसके कंपैरिजन में थोड़ी सी थिन है, और बाकी सारी चीजें इसमें सेम है। आइए इसके ओवर साइड पे चलते हैं। ओवर साइड पे हमको देखने को मिलता है नेशनल एम्बलम, हिंदी में लिखा है, लेफ्ट हैंड साइड में भारत, राइट हैंड साइड पे इंडिया, और ये रिम है। इसमें भी सेम यही चीजें देखने को मिलती हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.